Hello everyone, in this video we are going to discuss activated sludge process, one of the most important wastewater treatment technology या फिर हम बोलेंगे Sewage Treatement technology. इंडिया में जितना भी ट्रीटमेंट होता है सीवेज का, उसमें 60% जो ट्रीटमेंट है वो इसी टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है। अगर हम GATE, ESE, other competitive exam की बात करें तो डेफिनेटली एक क्वेश्चन इसके ऊपर आता ही आता है। पहले क्योंकि बहुत सारी टेक्निकल टर्म्स हैं, हम पहले समझेंगे कि इस process का यूज कैसे होता है इस वीडियो में, और फिर हम लोग ये देखेंगे कि इस process में क्या-क्या होता है और इसके टेक्निकल टर्म्स क्या-क्या हैं। Let us first understand why this process is used. तो हम इस process का यूज सबसे पहले समझ लेते हैं। तो let us assume कि कोई सिटी है, है ना, इस सिटी में, ये सिटी कोई रिवर सोर्स के बाजू में प्लेस्ड है। हमने क्या किया, वेरियस पर्पसेस के लिए यूज करने के लिए हमने वाटर को एक्सट्रैक्ट किया रिवर से, है ना, और इसको सिटी में सप्लाई किया। अब सिटी में इसको बहुत सारे पर्पस के लिए यूज किया गया, बाथिंग, क्लीनिंग, वॉशिंग एक्सेट्रा। और जब हमने इस पानी को यूज कर लिया है तो इसको हमने ड्रेन आउट कर दिया from basins, from wash basins etcetera. अब ये पानी कोई यूज का नहीं बचा, इस पानी को हम लोग बोलते हैं, क्योंकि ये वेस्ट हो चुका है, this water is called as waste water. ये वाटर क्या बचा, wastewater बचा, जो कि हमारे कोई यूज का नहीं है। इसी को टेक्निकली सीवेज भी कहा जाता है। Used water is called as waste water, या फिर हम बोलते हैं सीवेज। ये जो सीवेज है इसको हम वापस से कलेक्ट कर लेते हैं और इसको कोई भी नियर बाय सोर्स पे डिस्चार्ज कर देते हैं, है ना। ये वाटर जो है, अभी वाटर जो है ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है रिवर्स में। ये क्या प्रॉब्लम क्रिएट करता है, तो अगर हमने, हम देखना चाहेंगे कि इसके अंदर एक्चुअली क्या क्या है, what are the things that are available, अगर हम इसमें क्लोजली देखते हैं तो हमको दिखता है इस पानी में हैवी मेटल्स हैं, क्लोराइड्स हैं, कार्बोनेट्स हैं, नाइट्रेट्स हैं, ये सब चीजें हैं। अगर मैं आपसे पूछूं which is one of the most critical parameter over here, इसमें सबसे क्रिटिकल चीज क्या है, that critical parameter is organic matter. अगर आपने उसको ट्रीट कर दिया तो सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, that parameter is organic matter. पहले समझ लेते हैं कि Organic matter क्या होता है, क्योंकि इसी को सॉल्व करने के लिए, इसी को रिमूव करने के लिए हम लोग ASP process को यूज करते हैं। तो let us first understand what organic matter is. तो बहुत ही सिंपल टर्म्स में समझ लेते हैं Organic matter क्या होता है। वो जो भी चीज डिग्रेड हो सकती है, अगर हम लेमैन लैंग्वेज में समझें, उसको हम लोग Organic matter कहते हैं। जैसे कि fruits and vegetables, leaf of plants, logs, wood, ये सारा का सारा जो है डिग्रेडेबल इन नेचर है। डेड बॉडीज ऑफ एनिमल्स रखे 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 समय के साथ साथ ही क्या होने लग जाता है, इस तरीके से डिग्रेड होने लग जाता है, है ना। तो with time these things degrade. Organic matter को अगर हम टेक्निकल टर्म्स में बोलें तो वो कंपाउंड्स जो कि सी एच ओ एन एस से मिलके बने हैं उनको हम लोग Organic matter कहते हैं। सी एच ओ एन एस मतलब carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, sulphur. जैसे हमारी बॉडीज होती हैं, ह्यूमन बॉडीज हैं, डेड प्लांट्स के सेल्स हैं, ये सब इन्हीं कंपाउंड से मिलके बने हुए रहते हैं, ठीक है। तो वो सारे कंपाउंड्स जो कि टाइम के साथ डिग्रेड हो जाते हैं या फिर हम बोलते हैं ऑक्सीडाइज हो जाते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Organic matter. अब अगर मैं क्लोजली देखना चाहूँ ये डिग्रेड हो रहा है, मतलब ये एक्चुअली हो क्या रहा है यहाँ पे, तो व्हाट इज एक्चुअली हैपनिंग, तो आप अगर इसको क्लियरली देखोगे तो आपको दिखेगा यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे बहुत सारे माइक्रोब्स काम कर रहे हैं जो कि इसको कंज्यूम कर रहे हैं। तो lot of microbes are working over here जो कि इसको कंज्यूम करना चाह रहे हैं, ईट करना चाह रहे हैं। तो जब भी कहीं पे, कहीं पे भी Organic matter पड़ा हुआ रहेगा, उसके ऊपर क्या होगा, उसके ऊपर माइक्रोब्स आएंगे और उसको खाने लग जाएंगे। आपको किसी को इन्वाइट करने की रिक्वायरमेंट नहीं, कोई उनको पत्रिका भेजने की जरूरत नहीं है, माइक्रोब्स खुद ब खुद आ जाते हैं। एटमॉस्फेयर में अबंडेंट में माइक्रोब्स प्रेजेंट रहते हैं, बस उनको सुटेबल कंडीशंस चाहिए, वो आके कंज्यूम करना चालू करेंगे। कुछ चीज़ें जो इजीली कंज्यूमेबल है उसको बहुत स्पीड में खा लेते हैं, कुछ चीज़ें जो थोड़ा टाइम लगता है उनको खाने में, है ना, कच्चा खाना है उसको पका वका के खाना पड़ता है, तो इट टेक्स टाइम। तो माइक्रोब्स को खाने में टाइम लगता है, बट खा जरूर लेते हैं। तो ब्रेक डाउन करने में उसको उनको टाइम लगता है कुछ कुछ फूड को, जैसे वुडन लॉग है इसको खाने में उनको टाइम लगेगा, बट अगर पका पकाया खाना रहता है ये सारा वो स्पीड में खा लेते हैं। तो जब भी Organic matter रहेगा तब माइक्रोब्स रहेंगे वहां पे, ये हम जानते हैं। अब बात यह है कि अगर आप ये वाला एप्पल खा लो तब तो कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर हम ये वाला एप्पल खा लें तो क्या दिक्कत है, इस एप्पल के साथ साथ जो है इसमें माइक्रोब्स अटैच्ड हैं वो भी हमारी बॉडी में चले जाएंगे, तो उस वो हमारे लिए फूड बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। ठीक है, अब हम ये समझते हैं कि पानी में ये Organic matter कहाँ से आता है, from where does organic matter enters into the water. ठीक है, ठीक है, तो जो भी हमने एप्पल खाया, मान लीजिए हमने फूड कंज्यूम किया, ये हमारी बॉडी में एंजाइम्स इसको ब्रेक डाउन करते हैं and it's get converted into excreta. ये काय में कन्वर्ट हो जाता है, it gets converted into excreta, जिसको हम लोग टॉयलेट वेस्ट भी कहते हैं, या फिर हम इसको कहते हैं नाइट सॉइल, या फिर हम लेटरिन कहते हैं, है ना। तो जो भी फूड आपने खाया, कंज्यूम किया, this food has been break down by the enzymes present in our stomach. हमारे बॉडी में जो बहुत सारे एंजाइम्स प्रेजेंट है उन्होंने इसको ब्रेक डाउन कर दिया और उसको इस तरीके से बाहर निकाला। ठीक है, अगर मैं माइक्रोब्स को चॉइस दूं कि आपको ये वाला एप्पल ज्यादा पसंद है कि आपको ये ज्यादा पसंद है, तो microbes will, will prefer this thing. क्यों माइक्रोब्स को ये ज्यादा पसंद आएगा? क्योंकि ये पहले से खाना ब्रेक डाउन कर गया है, है ना, इसको एंजाइम्स ने पचा लिया है, अब ये ब्रेक डाउन फूड है। जैसे अगर मैं आपको कच्चा चावल दूं एक प्लेट में और एक प्लेट में पका पकाया चावल दूं, तो आपको पका पकाया चावल खाने में ज्यादा आसानी रहेगी। उसी तरह माइक्रोब्स को भी इसके कंपैरिजन में इसको खाने में ज्यादा मजा आएगा। ठीक है, तो आप देखते हो जैसे ही टॉयलेट में कोई वेस्ट आता है बहुत स्पीड में स्मेल आने लग जाती है। क्यों स्पीड में स्मेल आने लग गई? क्योंकि माइक्रोब्स के लिए वो बहुत इजीली खाने योग्य खाना है। ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Readily oxidizable organic matter. Readily मतलब बहुत ही स्पीड में ऑक्सीडाइज कर सकते हैं माइक्रोब्स इसको। रेडिली ऑक्सीडाइजेबल Organic matter, ये ऐसा Organic matter है जिसको माइक्रोब्स बहुत स्पीड में ऑक्सीडाइज कर सकते हैं या फिर खा सकते हैं या फिर डिग्रेड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारे लिए रेडिली ऑक्सीडाइजेबल Organic matter है। ऐसा बहुत सारा ऑक्सीडाइजेबल Organic matter हम क्या करते हैं, ऐसा बहुत सारा Organic matter हम लोग डेली बहुत सारे लोग मिलके रिलीज करते रहते हैं बाथरूम से।
है ना। तो ये ऐसा बहुत सारा वेस्ट जो है हमारी, अ, कंटिन्यूअसली सिस्टम से बाहर आता है। ये जो Organic matter रिलीज कर रहे हैं हम लोग बॉडी में, ये जो सीवे, सीवर्स में हम लोग जो रिलीज कर रहे हैं टॉयलेट से कलेक्ट करके, ये सारा का सारा सीवर कैसा है, रेडिली ऑक्सीडाइजेबल Organic matter, जो कि माइक्रोब्स को बहुत सा-, बहुत पसंद है। ये जो पानी यहाँ से कलेक्ट होगा उसको आसपास से कोई नदी में डाल दिया जाएगा और वहां पे भर भर के माइक्रोब्स आ जाएंगे, है ना। तो ये माइक्रोब्स प्रॉब्लम क्रिएट करना चालू करेंगे। अब देखते हैं इसको ट्रीट कैसे किया जाता है, इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया जाए। जो Organic matter आप नदियों में छोड़ रहे हो इसको पानी से रिमूव कैसे किया जाता है। तो बहुत ही सिंपल सा तरीका है। आप देखोगे हमने माइक्रोब्स का ही यूज करके उसी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया। देखो कैसे सॉल्व किया। तो ये यहाँ पे मान लीजिए Organic matter है, मान लीजिए Organic matter है, इस Organic matter के ऊपर आपने क्या किया, माइक्रोब्स आ गए अपने आप, यहाँ पे माइक्रोब्स आ जाएंगे खाना खाने। अब जब ये माइक्रोब्स खाना खाने आएंगे तो उनको फूड मिल गया, अब ये क्या करेंगे, रिप्रोड्यूस होंगे। माइक्रोब्स को देखो, एक तो Organic matter की रिक्वायरमेंट होती है, प्लस इनको एक ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है। तो अगर एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन अवेलेबल है तो माइक्रोब्स को एक ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है इस खाने को खाने के लिए, और एक, अ, मतलब फूड चाहिए। तो माइक्रोब्स को लिविंग के लिए फूड और ऑक्सीजन चाहिए। जैसे हमको भी आदमी को जिंदा रहने के लिए खाना चाहिए बॉडी में, प्लस हमको क्या चाहिए, what we need is we need oxygen. अगर हमारी नाक बंद कर देंगे तो हम खाना नहीं खा पाएंगे, ठीक है। तो माइक्रोब्स को भी अगर फूड मिल गया और ऑ-, ऑक्सीजन मिल गई तो ये क्या करेंगे, अपना परिवार बढ़ाने लग जाते हैं, यहाँ पे इनकी फैमिली बढ़ने लग जाती है और ये बहुत सारे हो जाते हैं एक ही जगह पे और पूरा Organic matter कंज्यूम कर देते हैं। अब ये माइक्रोब्स की एक प्रॉपर्टी के ऊपर ध्यान देंगे। ये जो माइक्रोबियल मास है, माइक्रोबियल मास को हम लोग क्या कहेंगे, इसको टेक्निकल टर्म्स में कहते हैं biomass. This microbial mass is also called as biomass, या फिर हम इसको कहते हैं sludge. It is also called as sludge. Now the biomass that we are talking to, ये जो बायोमास है इसको आप देखो ब्रेक डाउन करके, इसमें एक टर्म लिखी हुई है बायो। बायो मतलब क्या, लिविंग ऑर्गेनिजम्स। बायो मतलब क्या, लिविंग ऑर्गेनिजम्स। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म का मास क्या है, बायोमास। तो ये जो लिविंग जिंदा माइक्रोब्स हैं उनका जो मास है उसको हमने क्या बोला, बायोमास। ये जो बायोमास, इसकी प्रॉपर्टी क्या है, this biomass is a property of what, ये बायोमास की प्रॉपर्टी है it is sticky in nature. ये कैसा है, चिपचिपा है, स्टिकी है, जिलेटिनस है, जिलेटिनस भी आप कह सकते हो, जिलेटिनस है ना। तो this microbial mass is sticky in nature, और ये आपस में चिपक के इसकी क्या होती है, हाई सेटलिंग कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं इसमें, high settling characteristics. High settling characteristics मतलब अगर आप शांत कंडीशन दोगे, टर्बुलेंट लेस कंडीशन दोगे, या फिर हम बोलेंगे स्टेगनेंट कंडीशंस देंगे, या फिर हम एक और टर्म बोलते हैं क्विजेंट कंडीशंस अगर हम पानी में दें, क्विजेंट मतलब क्वाइट, अगर हम क्विजेंट कंडीशंस पानी में दें तो ये जो माइक्रोबियल मास है, इसका जो गुच्छा है, ये फ्लॉक बन के नीचे सेटल हो जाता है। ये क्या होता है, फ्लॉक बन के क्या होता है, नीचे सेटल हो जाता है। तो ये माइक्रोबियल मास की प्रॉपर्टी क्या है, it has high settling characteristics. अगर आपने शांत वातावरण दिया, turbulent less turbulence less atmosphere दिया, तो ये माइक्रोबियल मास क्या हो जाएगा, सेटल हो जाएगा, इसको हम रिमूव कर सकते हैं। ठीक है, तो इसी का यूज करते हैं हम लोग ASP या फिर Activated Sludge Process में। देखिए कैसे यूज करते हैं। तो हमने क्या किया, ये मान लीजिए आपका जो पूरा का पूरा सिस्टम है, हमारा जो सिटी है, शहर से, शहर से Wastewater कलेक्ट होके आया, सिटीज से जो Wastewater कलेक्ट होके आया, इस Wastewater को आपने सबसे पहले क्या किया, बार स्क्रीन से रोका, जिसमें मोटे मोटे कचरे जो है इस स्क्रीन ने रोक लिए। इसके बाद जो चीजें स्क्रीन नहीं रोक पा रही थी उसको हम लोगों ने प्राइमरी क्लैरिफायर में भेजा। Primary sedimentation tank gravity based treatment है, ग्रेविटी के थ्रू, वेट के थ्रू जो जो चीजें सेटल हो सकती थी वो सेटल हो गई। बाकी जो भी चीजें, जो भी Organic matter नीचे सेटल नहीं हो पा रहा था with the help of gravity, वो सारा का सारा Organic matter कहाँ आगे बढ़ता है, वो आगे जाता है सेकेंडरी ट्रीटमेंट में, जिसको हम लोग बोलते हैं Biological Treatment. ये जो सिस्टम है पूरा का पूरा Biological Treatment सिस्टम है, या फिर हम इसको बोलते हैं ASP फॉर द टाइमिंग। अभी हमारे लिए ये ASP process है। तो प्राइमरी सेडिमेंटेशन में जो भी चीज रिमूव नहीं हो पाई वो आगे बढ़ रही है ASP में। क्या क्या रिमूव नहीं हो पाया होगा, तो वो सारा Organic matter जो कि डिसॉल्व्ड Organic matter था। डिसॉल्व्ड Organic matter से आप क्या समझते हो, वो Organic matter जो कि पानी में घुला हुआ है, जैसे कि हमारे लिए शक्कर या फिर glucose C six H twelve O six, ये अगर पानी में मिला हुआ होगा तो इसको ग्रेविटी से आप रिमूव नहीं कर सकते, है ना, ये पानी में घुल जाता है, जैसे नमक पानी में घुल जाता है, इसको आप रिमूव नहीं कर सकते। तो जो भी डिसॉल्व्ड Organic और इनऑर्गेनिक मैटर है वो आगे टैंक में जाएगा, क्योंकि वो ग्रेविटी के थ्रू रिमूव नहीं हो सकता, उसको कोई स्ट्रेनर भी रिमूव नहीं कर सकता और ग्रेविटी भी रिमूव नहीं कर सकता। जो कि डिसॉल्व्ड है वो सारा Organic matter ऊपर जाता है। प्लस जो भी बहुत ही स्मॉल Organic matter था जो को, जिसको ग्रेविटी रिमूव नहीं कर पाई थी, वो सारा Organic और इनऑर्गेनिक मैटर एरेशन बेसिन में एंटर करता है और उसी को ट्रीट करने के लिए हमको ये सिस्टम लगाना पड़ता है। ठीक है, तो ऐसा बहुत सारा Organic matter जो कि रिमूव नहीं हो पाता वो आगे जाता है। अब देखते हैं इसमें क्या होता है इस टैंक में। तो जो पानी है वो कैसे एंटर कर रहा है, तो एरेशन बेसिन में ये Organic matter जो है एंटर कर रहा है, जो कि डिसॉल्व्ड है या फिर ऐसा Organic matter है जिसको हम रिमूव नहीं कर सकते थे। Now this Organic matter is entering. यहाँ पे अब आप देखोगे ये Organic matter और कुछ भी नहीं है, ये हम क्या एंटर कर रहे हैं, ये हम फूड एंटर कर रहे हैं माइक्रोब्स के लिए। ये माइक्रोब्स के लिए क्या है, फूड है, जो हमारे शहरों से कलेक्ट हुआ, जो हमने खाया पचाया, वो सारा Organic matter यहाँ पे एंटर कर रहा है। ये माइक्रोब्स के लिए पका पकाया खाना है। जैसे ही माइक्रोब्स इसको देखते हैं तो माइक्रोब्स बोलते हैं फूड तो आ गया, अब हमको एक और चीज़ की व्यवस्था चाहिए, हमको अब ऑक्सीजन की सप्लाई चाहिए। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे, हम यहाँ पे ऑक्सीजन की सप्लाई करते हैं। What we do is we start supplying oxygen over here. तो ऑक्सीजन को डिफ्यूजर्स के थ्रू रिलीज किया जाता है, ये सारे डिफ्यूजर्स लगे हुए हैं जिससे हम ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं। अब माइक्रोबियल मास को ऑक्सीजन मिल गया है, फूड मिल गया है, what they are going to come is they are going to start coming in the system. ये टैंक के अंदर आना चालू हो जाएंगे। तो माइक्रोबियल मास भर भर के आना चालू हो जाते हैं, उनको फूड भी मिल गया है, उनको ऑक्सीजन भी मिल गई है। तो आपने आर्टिफिशियली ऑक्सीजन या फिर एयर को सप्लाई किया है। जैसे कि हम लोग हमारे घर में जो मछली रखने वाले जो डब्बे होते हैं उसमें हम लोग जैसे ऑक्सीजन सप्लाई करते हैं, उसी तरीके से हम लोग ऑक्सीजन सप्लाई करते हैं यहाँ पे माइक्रोब्स के लिए। तो इस टैंक में ऑक्सीजन सप्लाई की जाती है डिफ्यूजर्स के थ्रू। हम लोग कुछ इमेजेस देखते हैं कैसे ये डिफ्यूजर्स काम करते हैं, ठीक है। तो आप देखोगे ये जो टैंक है, इन टैंक में ये डिफ्यूजर्स लगे हुए हैं, पाइप्स लगे हुए हैं, और इसी के थ्रू ऑक्सीजन या फिर एयर निकली जाती है, है ना। बहुत ही बारीक बारीक एयर के पार्टिकल्स इसमें से निकालते हैं, डिफ्यूजर्स लगे हुए। ये भी आप देखोगे डिफ्यूजर्स हैं जिससे एयर को रिलीज किया जाता है, ऑक्सीजन को रिलीज किया जाता है। ये एक टैंक है जो कि फिल्ड अप टैंक है जिसमें पानी भरा हुआ है और नीचे से ऑक्सीजन रिलीज होने के कारण आप देखोगे बहुत ज्यादा टर्बुलेंस दिख रहा है आपको पानी में, है ना। तो ये ऑक्सीजन की मिक्सिंग हो रही है पूरे टैंक में। ये आपको कम भरा हुआ टैंक दिख रहा है जिसमें आप देखोगे ऑक्सीजन रिलीज हो रही है नीचे के पाइप से, है ना। क्योंकि ऑक्सीजन रिलीज हो रही है आपको टर्बुलेंस दिख रहा है यहाँ पे। तो जैसे जैसे टैंक भरता जाएगा ये टैंक इस तरीके से आपको दिखेगा। ये तरीका है पानी में ऑक्सीजन को ऐड करने का। इसके अलावा एक और तरीके से ऑक्सीजन को ऐड किया जाता है पानी में। कैसे? उसको हम लोग बोलते हैं मैकेनिकल एरेशन प्रोसेस। इस तरीके के बड़े-बड़े रोटर्स लगाए जाते हैं टैंक के अंदर जो कि पानी में हाई टर्बुलेंस क्रिएट करते हैं। हाई टर्बुलेंस के कारण क्या होता है, जो पानी की जो सीवेज की ड्रॉप्स होती हैं वो उड़ती हैं आसमान में और एटमॉस्फेयर की ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आती हैं, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं मैकेनिकल एरेशन प्रोसेस। बड़ी सी एक, अ, चालीस पचास एचपी की मोटर लगी हुई है जो कि इसको घुमा रही है। इसके रोटेट होने के कारण क्या हो रहा है, देखो आप पानी की ड्रॉपलेट्स, सीवेज की ड्रॉपलेट्स एटमॉस्फेयर में उड़ रही हैं और ये जो एटमॉस्फेयर में उड़ रही हैं इसके कारण क्या होता है, ऑक्सीजन, एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन जो है इसमें कॉन्टेक्ट में आ जाती है और इस तरीके से ऑक्सीजन की मिक्सिंग होती है, ठीक है। तो ये हमारे लिए देख रहे हो तीन इमेजेस जो हैं मैकेनिकल एरेशन की प्रोसेस है। इस तरीके से हम लोग ऑक्सीजन को सप्लाई करते हैं और माइक्रोबियल मास सिस्टम में आने लग जाता है। तो धीरे-धीरे आप देखोगे पूरा का पूरा फूड जो है माइक्रोब्स कंज्यूम करने लग जाएंगे, अपने रिश्तेदारों को, परिवार वालों को बुलाने लग जाएंगे टैंक के अंदर। Plus they will also reproduce themselves. एक माइक्रोबियल मास ब्रेकडाउन होगा, दो माइक्रोबियल मास में, दो चार में ब्रेक, ब्रेकडाउन होंगे और इस तरीके से उनकी पॉपुलेशन एक्सपोनेंशियली बढ़ती है विद इन सेकेंड्स। तो घंटे के घंटे में, दो चार घंटे में पूरा का पूरा जो आपने टैंक के अंदर Organic matter भरा है उसको पूरा कंज्यूम कर लेंगे ये लोग और सिर्फ आपको टैंक में क्या दिखेगा, सिर्फ और सिर्फ टैंक में माइक्रोबियल मास दिखेगा। पूरा Organic matter खत्म हो गया रहेगा, टैंक में सिर्फ और सिर्फ क्या रहेगा, माइक्रोबियल मास रहेगा। अब हमने क्या बोला था, अगर हम इस माइक्रोबियल मास को रिमूव करना चाहते हैं, अगर हम चाहते हैं, हमको पता है इसकी प्रॉपर्टी कैसी है, सेटलिंग कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, तो हम क्या करते हैं, हमको इसको क्विजेंट कंडीशंस देना पड़ेगा या फिर हम बोलते हैं टर्बुलेंस फ्री कंडीशन देना पड़ेगा। उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, ये सारा का सारा जो मिक्सचर है उसको हम लोग दूसरे टैंक में डाल देते हैं। तो this complete mixture is put up into a tank called as secondary sedimentation tank, SST।
सेकेंडरी क्लैरिफायर भी कहा जाता है, या फिर हम इसको बोलते हैं Secondary Sedimentation Tank, जहां पे ग्रेविटी के थ्रू प्राइमरी सेडिमेंटेशन एक था जिसमें Organic matter को रिमूव किया, या यहाँ पे एक पीएसटी था जिसमें हमने Organic matter को रिमूव किया था। अब जो है ये एसएसटी है जो कि सेकेंडरी process है, इसमें हम लोग किसको रिमूव करेंगे, माइक्रोबियल मास या फिर बायोमास को हम लोग इसमें रिमूव करेंगे। तो this biomass will be removed in secondary sedimentation tank. इस टैंक में हम लोग क्या करते हैं, टर्बुलेंस खत्म कर देते हैं, velocity becomes very low, velocity बहुत ही लो हो जाती है पानी की, ताकि माइक्रोबियल मास को सेटल होने में बहुत ही आसानी रहे। ठीक है, तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, अब जो सारा का सारा माइक्रोबियल मास है वो इसमें एंटर करता है। तो this microbial mass enters into this thing, और माइक्रोबियल मास को अब एक क्विजेंट कंडीशन मिल गई है, इनका गुच्छा बनता है और ये धीरे-धीरे नीचे की तरफ सेटल होने लग जाते हैं। तो इनका एक फ्लॉक फॉर्मेशन होता है और ये माइक्रोबियल मास क्या होता है, इस तरीके से नीचे सेटल होने लग जाते हैं और आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर पानी ऊपर मिल जाता है। माइक्रोबियल मास पूरा का पूरा नीचे टैंक के नीचे सेटल हो जाता है। This is how you get a crystal clean पानी। आपको अगर ये विश्वास नहीं हो रहा है कि कैसे क्लीनिंग होती है तो आप इसकी एक्चुअल इमेजेस देखो, है ना, ये जो मिक्सचर है उसकी एक्चुअल इमेजेस आप देखो, ये इमेज को आप ध्यान से देखो, ये जो है ये वो माइक्रोबियल मास का मिक्सचर है और टाइम के साथ अगर आपने इसको आधा घंटा रखा तो पूरा माइक्रोबियल मास आप देखोगे नीचे गुच्छा बन के सेटल हो जाएगा और क्रिस्टल क्लीन पानी आपको दिखता है। या आप किसी भी Activated Sludge Process के treatment plant में अगर आप जाओगे और वो प्लांट अगर ढंग से काम कर रहा है, एफिशिएंटली वर्क कर रहा है, तो आपको इस तरीके का देखने मिल जाएगा, है ना। ये माइक्रोबियल मास जो है, ये जो फ्लॉक्स है आप देख रहे हो धीरे धीरे टैंक के नीचे सेटल हो गए और आपको क्लीन वाटर ऊपर दिख रहा है, है ना। यहाँ पे भी आप देखोगे तो ये आप देखोगे धीरे धीरे माइक्रोबियल मास सेटल होते जा रहा है, नीचे नीचे कंसंट्रेट होते जा रहा है, साफ साफ पानी आपको ऊपर मिलते जा रहा है और विथ टाइम आप देखोगे ये जो है ऐसा का पूरा का पूरा सेटल हो गया है, क्लीन वाटर आपको यहाँ पे मिलता है और माइक्रोबियल मास जो फ्लॉक है वो नीचे सेटल हो गए रहते हैं। ठीक है, तो ये आपको एक्चुअल में दिख-, देखने मिलता है treatment plant में जब आप विजिट करते हो। आप किसी भी बीकर में पानी भर के, सेटलिंग टैंक का पानी भर के आप इस तरीके से चेक कर सकते हो कि पानी में कितना माइक्रोबियल मास सेटल हो रहा है। ठीक है, और अगर आप इस लिक्विड का जो भी यहाँ पे फ्लॉक्स हैं अगर आप इसको माइक्रोस्कोप में ले जाओगे तो आपको दिखेंगे बहुत सारे छोटे-छोटे माइक्रोब्स जो है यहाँ पे घूम रहे हैं, है ना। तो, अ, हम लोगों ने आईआईटी में जब हम लोग एमटेक कर रहे थे तो हमने इसका सैंपल जो है माइक्रोस्कोप में देखा, तो आप देखोगे बहुत सारे ब्यूटीफुल माइक्रोब्स जो हैं आपको दिखेंगे क्रिस्टल क्लियर। तो अगर आप एमटेक करने का आपको चांस मिलेगा या फिर आपके कॉलेज में लैब में, तो अगर आपके कॉलेज में कोई इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट रखा हुआ है, अ, मा-, माइक्रोस्कोप रखा हुआ है, तो आप ये देख सकते हो कैसे माइक्रोब्स यहाँ पे घूमते हुए दिखेंगे आपको, है ना। तो you will, you will be very easily able to see the microbial mass that is present over there. ठीक है, अभी हम आगे बढ़ते हैं कि ये माइक्रोबियल मास जो सेटल हो गया अब इसका क्या करते हैं।
तो सारा का सारा जो माइक्रोबियल मास है वो यहाँ पे सेटल हो गया है। यहाँ पे आपको दिखेगा बहुत सारे माइक्रोबियल मास सेटल हो गए, कुछ माइक्रोब्स यहाँ पे घूमते भी रहते हैं, ठीक है। हम क्या करते हैं, जो साफ पानी होता है उसको हम लोग एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं और ये क्लीन वाटर जो है निकाल लेते हैं। अब, अब एक चीज हम लोग क्या करते हैं, अब हम इसको पहली बात तो अभी हमको ये समझ में नहीं आया है, इस process को ASP क्यों कहा जाता है, activated sludge process क्यों कहा जाता है, वो अभी हम समझते हैं। सबसे पहली बात, एक बैच पानी का यहाँ पे Organic matter का आया, उस Organic matter के पानी को हमने पूरा माइक्रोबियल मास में कन्वर्ट किया, माइक्रोबियल मास को यहाँ पे डाला, माइक्रोब्स यहाँ सेटल हो गए और साफ पानी आपने निकाल लिया। अब फिर से इस टैंक के अंदर पानी भरना चालू करेंगे, फिर से इस टैंक के अंदर हम लोग क्या भरेंगे, Organic matter फिल करना चालू करेंगे। तो अगेन इस टैंक में Organic matter भरा जाता है। अब अगर हम ये चाहते हैं कि ये process बहुत स्पीड में हो, तो आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये जो सारा मटेरियल वो क्या है, ये माइक्रोबियल मास के लिए फूड है और कुछ अमाउंट ऑफ माइक्रोब्स हो सकता है आपने खाली नहीं कर पाए होंगे, तो कुछ माइक्रोब्स यहाँ पे रह गए। तो आप देखोगे फूड बहुत सारा है और खाने वाले कम है, खाना बहुत सारा है और खाने वाले कम है। अगर हम चाहते हैं खाना जल्दी खत्म हो तो हमको खाने वालों की संख्या बढ़ाना पड़ेगा, राइट। अगर हम चाहते हैं ट्रीटमेंट स्पीड में हो तो हमको खाने वालों की संख्या बढ़ाना पड़ेगा, या फिर हम बोलेंगे माइक्रोबियल मास यहाँ पे और बढ़ाना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, अगर हम चाहते हैं तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, food to microorganism ratio. ये फूड है और ये माइक्रोब्स है, तो हमको फूड और माइक्रोब का रेशियो जो है ऑप्टिमम रखना पड़ेगा, ठीक है, ताकि बहुत जल्दी जल्दी माइक्रोब जो है इसको खाना चालू कर दें। तो हम क्या करते हैं, यहां पे आप देखोगे बहुत सारे माइक्रोब्स यहाँ पे सेटल हुए थे, है ना। लास्ट टैंक में जब हमने पूरा सेटलिंग कराया था तो बहुत सारे माइक्रोब्स को हमने यहाँ पे स्टॉप कर दिया था, यहाँ सेटल बैठे हुए हैं शांति से, कोई काम नहीं है इनका। हम क्या करते हैं, इनको काम में लेते हैं। ये जो माइक्रोबियल मास यहाँ पे बैठा हुआ है ये हमने ही बनाया है, हमारी लेबर है। तो हम क्या करते हैं, इन माइक्रोबियल मास को काम में लेते हैं और इन माइक्रोबियल मास को हम लोग क्या करते हैं, इनको रिसाइकल करते हैं टैंक में वापस। ये माइक्रोब जो यहाँ पे सेटल हुए थे, इस माइक्रोब्स को हम लोग क्या करते हैं, रिसाइकल करते हैं बैक सिस्टम में। सिस्टम में इनको वापस से रिसाइकल किया जाता है, ठीक है। तो क्या होता है, जब ये माइक्रोबियल मास बहुत सारा हो जाएगा तो ये फूड को खाने में हेल्प करेगा। फिर से यहाँ पे माइक्रोब्स ही माइक्रोब्स हो जाएंगे, इसको वापस से सेटल कराएंगे, क्लीन वाटर हम लोग निकाल लेंगे, थोड़ा सा माइक्रोब फिर यहाँ पे वापस करते हैं। ये जो माइक्रोबियल मास आपने वापस से भेजा, इसने क्या किया, आपके ट्रीटमेंट सिस्टम को हेल्प किया साफ करने में, है ना। ये आपने जो रिसाइकलिंग की, इसने क्या आपका, आपको हेल्प किया, ट्रीटमेंट को एफिशिएंट बनाने में आपको हेल्प किया, ठीक है। ये जो माइक्रोबियल मास हमने भेजा है, इसको मैंने आपको क्या बोला था, इसको हम लोग कहते हैं या तो बायोमास कहते हैं, या फिर हम इसको कहते हैं स्लज, या फिर हम इसको क्या कहते हैं, स्लज। अब आप एक और चीज ये देखो, ये जो स्लज है इसमें कौन प्रेजेंट है, इसमें एक्टिव माइक्रोब्स प्रेजेंट है, जिंदा माइक्रोब्स प्रेजेंट है। ये जो जिंदा माइक्रोब्स हैं इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्टिव माइक्रोब्स, या फिर हम इस स्लज को क्या कह सकते हैं, इसको हम बोलते हैं एक्टिव स्लज।
एक्टिव स्लज कैसा स्लज है ये? एक्टिव माइक्रोब्स का स्लज है, डेड नहीं है, माइक्रोब्स जिंदा है, तो जिंदा माइक्रोब्स का स्लज है। ये जो माइक्रोबियल मास है जिसको आप रिसाइकल कर रहे हो वो कैसा स्लज है? Activated sludge process, ठीक है। तो ये जो process है पूरी किस लिए चल रही है? इस एक्टिवेटेड स्लज के कारण चल रही है। अगर ये एक्टिवेटेड स्लज आप वापस से टैंक के अंदर नहीं डालोगे तो ये process एफिशिएंट नहीं रहेगी, है ना। Because this process is running through activated sludge, इसलिए इस process को क्या, क्या कहा जाता है? This process is called as activated sludge process. इस process को कहा जाता है Activated Sludge Process. इस process को हम लोग क्या कहते हैं? Activated sludge process. A very important thing, है ना। तो यहां पे सारा का सारा खेल क्या है, सारी की सारी जिद्दोजहद किस चीज की है कि जो माइक्रोबियल मास यहां पे सेटल हुआ उस माइक्रोबियल मास को वापस हम लोग क्या करते हैं, सिस्टम में रिसाइकल करते हैं, ताकि फूड जो कि माइक्रोबियल मास के लिए फूड है, Organic matter और माइक्रोब्स, इनका रेशियो बराबर है। खाने और खिलाने वालों का, खाना और खाने वालों का रेशियो बराबर रहना चाहिए। वही पूरी डिजाइन इस treatment plant में की जाती है और कुछ भी नहीं किया जाता, है ना। तो एक मैजिक की तरह ये ट्रीटमेंट सिस्टम काम करता है। अब, अब आप बोलोगे कुछ अमाउंट ऑफ माइक्रोब्स को तो आपने रिसाइकल कर दिया, लेकिन बहुत सारा माइक्रोबियल मास यहाँ पे इकट्ठा है अभी भी। उस माइक्रोबियल मास को अगर ये बहुत समय तक इकट्ठा रहा तो क्या होता है, ये जो माइक्रोब्स हैं ये लोग क्या है, ये भूखे हैं, इनका जीवन सिर्फ एक ही चीज के लिए, इनको खाना, खाना ही इनको जिंदा रखता है और ऑक्सीजन इनको जिंदा रखती है। अगर इन माइक्रोब्स को बहुत देर तक खाना नहीं मिला तो जो नीचे दबे हुए माइक्रोब्स हैं वो लोग क्या करने लग जाएंगे, मरने लग जाएंगे, सफोकेट होने लग जाएंगे। These microbial mass will start dying. कैसे मरते हैं ये? एक माइक्रोब दूसरे माइक्रोब को खाना लग जाएगा, खाने लग जाएगा, दूसरे माइक्रोब को कंज्यूम करने लग जाएगा, है ना। तो ये तो सर्वाइवल की लड़ाई है। तो सर्वाइवल की लड़ाई में क्या होगा, माइक्रोबियल मास एक दूसरे को खाने लग जाएगा, जिसको हम लोग टेक्निकल टर्म्स में कहते हैं एंडोजिनस रेस्पिरेशन। इसको टेक्निकल टर्म्स में कहा जाता है एंडोजिनस रेस्पिरेशन। माइक्रोब सर्वाइव करने के लिए अपनी ही बॉडी को, अपने ही सेल को, जैसे हम लोग भूखे रहते हैं तो अपने ही फैट को हमारी बॉडी कंज्यूम करने लग जाती है, उसी तरीके से माइक्रोबियल मास भी क्या करने लगेगा, अपने ही बॉडीज को या फिर अपने आसपास के माइक्रोब्स को कंज्यूम करने लग जाएगा। और इस तरीके से यहाँ पे एनारोबिक डिकम्पोजिशन चालू हो जाएगा, जिसके कारण क्या होगा, बहुत सारी हार्मफुल गैसेस निकलेगी सिस्टम में, जो कि हमारे सिस्टम को लेस एफिशिएंट बनाएगी। H two S, N two इस तरीके की गैसेस जो है इसमें से रिलीज होने लग जाएगी सिस्टम में, जो कि ट्रीटमेंट में इनएफिशिएंट कर देगी ट्रीटमेंट को। अभी कैसे करती है वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, बट अभी हम लोग ये समझते हैं कि हम नहीं चाहते कि बहुत समय तक के माइक्रोबियल मास इस सिस्टम में पड़ा रहे, इसलिए हम लोग क्या करते हैं, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, एक वॉल्व से तो आपने जब इस वॉल्व को ओपन किया तो रिसाइकलिंग हो रही थी, अगर हमने ये वाला वॉल्व ओपन कर दिया तो क्या होगा, माइक्रोबियल मास जो है यहां से बाहर निकला, निकलने लग जाएगा। हम सिस्टम से माइक्रोबियल मास को वेस्ट करते जाते हैं, वेस्ट करते जाते हैं मतलब इसको रिलीज करते जाते हैं, और इसको हम लोग कहां भेज देते हैं, this microbial mass is sent in sludge handling units, sludge handling units.
इस माइक्रोबियल मास को हम लोग कहाँ भेजते हैं? स्लज हैंडलिंग यूनिट्स। ऐसी बहुत सारी यूनिट्स बनी हुई रहती है ट्रीटमेंट प्लांट की जगह पे, जहाँ पे इस माइक्रोबियल मास को हैंडल किया जाता है, जिसको, जहाँ पे इसको प्रॉपरली ट्रीट किया जाता है। क्योंकि ये एक्टिव माइक्रोब्स हैं, इनको डायरेक्टली आप जमीन पर छोड़ नहीं सकते, है ना, इसलिए इनको पहले ट्रीट किया जाता है, इनको पहले स्टेगनेंट किया जाता है, है ना, और फिर इसको रिलीज किया जाता है एटमॉस्फेयर में। तो हमारा साफ पानी हमने निकाल लिया यहाँ से। एंटर क्या किया था? एंटर किया था हमारे शहरों से गंदा पानी, हमने उसको साफ कर लिया, साफ पानी बाहर निकाल लिया। जो माइक्रोबियल मास बचा उसको हमने कहाँ भेज दिया? स्लज हैंडलिंग यूनिट्स में। ये भी हम किसी और वीडियो में देखेंगे कैसे इस स्लज को ट्रीट किया जाता है, इस, इन माइक्रोब्स को कैसे हैंडल किया जाता है, ठीक है। अभी हम लोग कुछ टेक्निकल टर्म्स की बात कर लेते हैं। तो अगर हम इस ट्रीटमेंट सिस्टम को सिंपल तरीके से देखें तो हमने क्या एंटर कराया है यहाँ पे? क्यू डिस्चार्ज एंटर किया, क्यू नॉट, जिसमें कुछ माइक्रोबियल मास जोड़ा हुआ था, इसको हम लोग बोलते हैं बीओडी। Organic matter जो एंटर किया, Organic matter को मेजर करने का पैमाना क्या है? Organic matter को मेजर करने का पैमाना है बीओडी। तो इसमें कुछ बीओडी एंटर करी, तो हम बोलते हैं कुछ अमाउंट ऑफ, अ, जो डिस्चार्ज एंटर किया उसमें क्या एंटर हुआ? बीओडी, एस नॉट एंटर हुआ। ये जो बीओडी इस टैंक में गई, टैंक में आपने ऑक्सीजन सप्लाई करी, एरेशन दिया। इस टैंक की वॉल्यूम अगर वी है तो यहाँ पे आपने एरेशन दिया, यहाँ पे क्या हुआ, पूरा का पूरा Organic matter जो है माइक्रोब्स में कन्वर्ट हो गया। ये जो मिक्सचर है माइक्रोबियल मिक्सचर, उसको हम लोग बोलते हैं M L S S, mixed liquor suspended solids. ये जो है मिक्स्ड, मिक्स्ड लिक्विड है जिसमें सस्पेंडेड सॉलिड्स हैं बहुत सारे। उस सस्पेंडेड सॉलिड्स में माइक्रोब्स भी हो सकते हैं, Organic matter भी हो सकता है। तो it is called as mixed liquor, liquor मतलब लिक्विड, कोई भी liquid, mixed liquor suspended solids, suspended solids. तो ये सारा का सारा जो मिक्सचर है जिसमें माइक्रोबियल मास है उसको हम लोग इस टैंक के अंदर भेज देते हैं। इस टैंक में क्या होता है, साफ पानी जो है बाहर निकाल लेते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं एफ्लुएंट या फिर क्लीन वाटर। इसको हम लोग बाहर निकाल लेते हैं, जिसको हमने बोला क्यू ई। इतना डिस्चार्ज पानी में बाहर निकल जाता है। कुछ माइक्रोब्स ऊपर रह जाते हैं, कुछ Organic matter हो सकता है रिमूव ना हो पाया हो, तो वो भी पानी के साथ साथ, साफ पानी के साथ साथ बाहर आता है, जिसको हम लोग बोलते हैं एक्स ई। तो कुछ माइक्रोबियल मास बाहर निकल के आता है एक्स ई एस ई, है ना, ये माइक्रोबियल मास बाहर निकल के आता है। अब एक और चीज अब अगर हम लोग देखेंगे तो जो वेस्टेड स्लज है, जो यहाँ पे इकट्ठा किया हुआ स्लज है, वो भी बाहर निकलता है। कुछ अमाउंट को हम उसको रिसाइकल कर देते हैं और कुछ अमाउंट को हम लोग वेस्ट कर देते हैं। तो जो रिसाइकल करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं क्यू आर, इतना अमाउंट हम रिसाइकल कर दे रहे हैं, इतना डिस्चार्ज हम लोग रिसाइकल कर दे रहे हैं, और कुछ अमाउंट हम लोग वेस्ट कर दे रहे हैं, क्यू डब्ल्यू, है ना, वेस्टेड स्लज। अभी हम ये क्यू, एस नॉट, वी, इन सब की यूनिट्स को देखेंगे in detail in the next video, है ना। अभी हमको ये समझ में नहीं आएगा, बट हम लोग कुछ टेक्निकल टर्म्स देख रहे हैं। तो कुछ क्यू आर को हम लोग रिसाइकल कर देते हैं, कुछ अमाउंट ऑफ वेस्ट हम लोग बाहर निकाल देते हैं। इन दोनों में जो Organic matter का कंसंट्रेशन होता है वो सेम होता है, इसको हम लोग या तो एक्स नॉट से डिनोट करते हैं जनरली, ठीक है, तो कुछ अमाउंट को रिसाइकल कर देते हैं, कुछ अमाउंट जो है वेस्टेड हो जाता है। इस तरीके से process चलती रहती है, है ना। और अब हम इनकी टेक्निकल टर्म्स को समझेंगे इन द नेक्स्ट वीडियो कि food by microorganism ratio क्या होता है, है ना, स्लज रिटेंशन टाइम क्या होता है, हाइड्रोलिक रिटेंशन टाइम क्या होता है, GATE के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कैसे करते हैं, और troubles because of this thing, rising and bulking sludge problems, uh, treatment में क्या-क्या दिक्कतें आती हैं। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियोस पसंद आया है और आप नेक्स्ट वीडियोस देखना चाहते हैं तो do subscribe the channel, do like the videos, है ना। It encourages me to create more videos. Thank you so much.